श्रद्य विनोध अगरवाल जी के सू मधुर भजनों को देखने के लिए क्रिपया गोविन की गली चानल को सब्सक्राइब, लाइक वे शेयर करें रादे रादे उत्रा सागर में जो उसको मोती मिले खोज की जिसने मेरी मुझे पा गया खोज की जिसने मेरी मुझे पा गया नुकता ची शंका वादी को मैं ना मिला नुकता ची शंका वादी को मैं ना मिला मुझे को तो शबरी का भोला पन भागया मुझे को तो शबरी का भोला पन भागया तूने मुर्ती का मैं मुर्तिवान था तूने पत्थर काहा मैं भी पाशान था ये तो तेरे ही विश्वाश की बात है धना जटने बूलाया मैं जट आ गया धना जटने बूलाया मैं जट आ गया ये तो तेरे ही विश्वाश की बात है विश्वास की बात है तूने मुर्ती कहा मैं मुर्तिवान था तूने पत्थर कहा मैं भी पाशान था ये तो तेरे ही विश्वास की बात है एक तरभ प्रलाजी खड़े हैं एक तरभ हिरनकश्चप नंगी तलवार देके खड़ा है बीच में तपता हुआ खंबा है पूस्तय हरन कर्शफ बता तेरा हरी कहां है जहां है प्रलाजी कहते है इसमें है है तुझ में है मुझ में है समझ जगे वो ही है विश्वास नहीं होता उसे तब तेवे खंबे को देखकर कहते है प्रलाजी से अगर इसके अंदर इसमें भी है अगर इसमें है तो जाओ लिपड़ जाओ इससे उनका तो विश्वास अतल था प्रलाजी जाकर तब तेखंबे से लिपड़ जाते हैं कुछ नहीं होता है ये दिश्च देखकर हेनक के शप आश्चिर चकित हो जाता है उसे विश्वास हो जाता है कि जरूर इसके अंदर कुछ न कुछ है तबी तपतावा खंबा कुछ भी नहीं कर पारा प्रलाजी को व्यतित नहीं कर रहा है परिणाम क्या नंगी तलवार देकर दोड़ता है और जैसे खंबे पर प्रहार करता है से भी जानते हैं नसिंग भगवान प्रगट हो जाते हैं अब उपर से तो देखने में दिख रहा है कि खंबे से प्रगट हुए हकीकत क्या बोलती है कि जिस चण उसे विश्वास हुआ कि भग खंबे से लिप्टा हुआ है घरम खंबे से इसे कुछ नहीं हो रहा जैसे विश्वास हुआ और खड़क मारी उसने नसिंग भगवान प्रगट हुए तो दिखने में तो खंबे से प्रगट हुए लेकिन हकीकत कहती है कि यह तो विश्वास से प्रगट हुआ है जिस चण उसे विश्वास हो गया कि इसी खंबे के अंदर है बस प्रगट होना ही था इसे सूफी कहता है तूने मुर्ति कहां मैं मुर्तिवान थ तूने मुर्ती कहा मैं मुर्तिवान था तूने पत्थर कहा मैं भी पाशान था ये तो तेरे ही विश्वास की बात है तना जटने बूलाया मैं जटना गया उत्रा सागर में जो उसको मोती मिले उत्रा सागर में जो उसको मोती मिले मोती किसे मिले उत्रा सागर में जो दर्या किनारे जाकर सेर करना उसका अपना मजा है तो सेर में भी बड़ा मजा है आनन्द है कुछ ऐसे होते हैं कि दर्या किनारे जो नाव चल रही है दर्या के बीच में जाकर मजा लिए जाए परिणाम नौका में बैठ जाते हैं नौका विहार और कश्टी कभी ज़्या डखमग होती है दो चार छीटे अपनों पर पढ़ते हैं तो और मजा आता है नौका विहार का अपना मजा है इन दोनों कामों में कोई विशेश प्रयास नहीं है नौका विहार में तो बिल्कुन ना कोई और चला रहा है मजे भी खुद ले रहे हैं लेकिन फिर कोई ऐसे भी होते हैं कि सेर का भी मजा लिया नौका विहार का भी मजा लिया क्यों ना इस दर्या में तेरा जाए परेडाम तेरते भी हैं लेकिन इन तीनों को मोती नहीं मिलते ना सेर करने वाले को ना नौका विहार करने वाले को ना तेरने वाले को मोती किसे मिले उत्रा सागर में जो उसको मोती मिले खोज की जिसने मेरी मुझे अपा गया खोज की जिसने मेरी मुझे पा गया नुकताची शम का वादी को मैं ना मिला मुझे को तो शबरी का भोला पन भा गया सच तो ये है कि तूने बुलाया नही सच तो ये है कि तूने बुलाया नही बिन बुलाये कभी मैं भी आया नही तूने बुलाये कभी मैं भी आया नही तूने ब्रेम से मुझे को खिलाया नही तूने ब्रेम से मुझे को खिलाया नही मैं तो विदुरानी के छिलके तक खा गया मैं तो विदुरानी के छिलके तक खा गया उत्रा सागर में जो उसको मोती मिले खोज की जिसने मेरी मुझे पा गया नुकताची शंका वादी तो मैं न मिला मुझे को तो शबरी का भोला पन भा गया प्यार को प्यार है सीधी सी बात है प्यार को प्यार है सीधी सी बात है प्रेम कब पूछता है कि क्या जात है प्रेम कब पूछता है कि क्या जात है चाहे हिंदू हो चाहे कोई मुसल्मान मुझे को रस खान सलवार पहना गया क्यों पहना गया प्यार को प्यार है सीधी सी बात है प्रेम कब पूछता है कि क्या जात है प्रेम कब पूछता है कि क्या जात है चाहे हिंदू हो चाहे कोई मुसल्मान मुझे को रस खान सलवार पहना गया उत्रा सागर में जो उसको मोती मिले पूछ की जिसने मेरी मुझे पा गया नुकता चीशंका वादी तो मैं ना मिला मुझे को तो शबरी का भोला पन भा गया मुझे को तो शबरी का भोला पन भा गया मुझे को तो शबरी का भोला पन भा गया कर दो